नमस्कार, मैं Hokamdev. क्या अडानी समूह का जहाज डूबने वाला है? ऐसा क्यों कह रहा हूं मैं? क्योंकि दरअसल एक सनसनीखेज रिपोर्ट निकलकर सामने आई है। उस रिपोर्ट में दावा किया गया है कि अडानी समूह का मामला बहुत गड़बड़ है। क्या है वो रिपोर्ट, किसने पेश की है और उस रिपोर्ट आने के बाद पूरी दुनिया भर में अडानी समूह को लेकर बड़ी-बड़ी खबरें क्यों छप रही है, अडानी समूह के बारे में इस तरह की बातें क्यों हो रही है कि आने वाले वक्त में अडानी समूह की कंपनियां दिवालिया होगी, क्यों हो रही है, कौन कर रहा है, तमाम बातें इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। लेकिन उसके पहले आप सभी से गुजारिश है, अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। यहां पर यूनिक कंटेंट मिलेगा। बड़े-बड़े जो पत्रकार यूट्यूबर बनकर बैठे उनसे बेहतर कंटेंट हम देने की कोशिश करेंगे। बस आपके छोटे भाई को सपोर्ट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और इसको शेयर करना ना भूलिएगा। चलिए बात कर लेते हैं कि अदानी समूह पर कॉरपोरेट इतिहास के सबसे बड़े घोटाले का आरोप लगाया गया है। इसके बाद से अडानी के शेयर लगातार गिर भी रहे हैं। दुनिया की जानी मानी forensic financial research firm Hindenburg ने Adani group how the world's third richest man is pulling the largest con in corporate history नाम से अपनी एक रिपोर्ट जारी की है। रिपोर्ट में दावा किया गया है कि अडानी ग्रुप की सात सेवन प्रमुख लिस्टेड कंपनियां पिचासी यानी कि 75% फीसदी से अधिक और वैल्यूज हैं। इस रिपोर्ट के आने के बाद अडानी समूह के शेयर लाल निशान पर पहुंच गए हैं। शेयरों में वैसे 10% फीसदी तक की गिरावट भी देखने को मिल रही है। आप जाकर गूगल कर सकते हो, तमाम जानकारी और आपको अच्छे से मिल जाएगी। रिपोर्ट की शुरुआत करते हुए Hindenburg कहता है कि आज हम अपनी दो साल की जांच यानी कि जो उन्होंने पड़ताल की वो, और दरअसल जो उन्हें डेटा मिले हैं, जो उन्हें फैक्ट मिले हैं, उन सबको हम पेश कर रहे हैं। और इस बात का सबूत पेश हम करते हैं कि किस बेशर्मी से 17.8 ट्रिलियन रुपये यानी कि 218 बिलियन अमेरिकी डॉलर का अडानी समूह पिछले दो दशकों से स्टॉक की हेरफेर में और अकाउंटिंग फ्रॉड की योजना में लगा हुआ है। Hindenburg का कहना है कि अदानी ग्रुप के प्रमुख लिस्टेड कंपनियों पर पर्याप्त ऋण है यानी कि उधारी है, जिसने पूरे समूह को अनिश्चित, यह शब्द बहुत दोहराया जा रहा है, अनिश्चित वित्तीय स्थिति पर डाल दिया गया है। वैसे आपको एक चीज और बता देता हूं कि अदानी समूह पर कई बार विदेशी अखबार खबरें छापते रहते हैं, बताते रहते हैं कि किस तरह से अदानी साम्राज्य कहीं ना कहीं खड़ा हुआ है, किस तरह से कंपनियों में जो पैसे लगाए गए हैं और किस तरह से अमीर बने, यानी कि उनका चिट्ठा कई बार निकलकर सामने आया है, लेकिन कुछ होता जाता नहीं है। और वैसे भी कई बड़े-बड़े जानकार ये बात कह चुके हैं, हम भी कह चुके हैं कि अदानी समूह पर इतना सारा कर्ज है, अगर अदानी साहब की कंपनियां कभी डूबी या दिवालिया हुई तो इस देश का पूरा बैंकिंग सिस्टम हिल सकता है, हमारी वित्तीय स्थिति बहुत ज़्यादा खस्ता हो सकती है। वैसे ये पहली बार नहीं है कि अंतर्राष्ट्रीय वित्त से जुड़ी किसी संस्था ने ऐसी रिपोर्ट पेश की हो। 2022 में फिच ग्रुप की क्रेडिट साइट्स ने भी अडानी ग्रुप को लेकर चिंता जताई थी। बहुत बड़ा बवाल भी उस समय मचा था और अडानी ग्रुप की तरफ से कहीं ना कहीं सफाई भी आई थी, लेकिन क्रेडिट साइट ने भी कुछ इसी तरह की बातें कही थी। इस रिपोर्ट में Hindenburg का कहना है कि उन्होंने 38 कथित मॉरिशस स्थित शेल कंपनियों की पहचान की है और ये जो मॉरिशस में शेल कंपनियों का मामला है ये पहले भी उठ चुका है, उस समय भी काफी हंगामा मचा था। खैर, जिनका नियंत्रण गौतम अडानी के बड़े भाई विनोद अदानी के साथ साथ साइप्रस, संयुक्त अरब अमीरात, सिंगापुर और कई कैरेबियाई देशों में स्थित इसी तरह की अन्य कंपनियों से हैं। जी हाँ, यानी कि उनका व्यापार कई सारे देशों में फैला हुआ है। अनुसंधान फर्म ने अपनी विस्तृत रिपोर्ट में सबूतों के साथ पेश किए। रिपोर्ट के अंतिम हिस्से में अंत में अदानी के लिए उन्होंने एक नहीं, दो नहीं बल्कि 88 प्रश्न पूछे हैं। जी हाँ, 88 प्रश्न कहने के अडानी ग्रुप से जो है पूछे गए हैं इस रिपोर्ट में कि हमारे सवालों के जवाब अडानी ग्रुप दे तो बेहतर होगा। खैर, मैं आपको कुछ और चीज़ बता देता हूँ, दो एक सवाल मैं आपको बता देता हूँ किस तरह से उन्होंने ज्वलंत सवाल पूछे अडानी ग्रुप से। तो गौतम अदानी के बहनोई समीर वोरा को हीरा व्यापारी घोटाले का हिस्सा होने के आरोपों के बावजूद अडानी ऑस्ट्रेलिया डिवीजन के कार्यकालीन निदेशक क्यों नामित किया गया, ये कहीं ना कहीं सवाल उठाया गया है। उसके बाद एक और सवाल उठाया गया है कि गौतम अडानी के छोटे भाई राजेश अडानी को अडानी समूह से प्रबंध निदेशक के रूप में काम करने के लिए पदोन्नत क्यों किया गया है, जबकि उन पर सीमा शुल्क चोरी, जाली आयात दस्तावेज और अवैध कोयला आयात के आरोप लगाए गए थे। इन आरोपों के जवाब वैसे बीते शाम को अडानी समूह ने ही वहीं कहीं ना कहीं जो वो देते रहे हैं जवाब, वो जवाब दिया है और रिपोर्ट जारी करने से पहले उन्होंने कहा है कि यानी कि हमसे नहीं पूछा गया है, पूछना चाहिए था, हमारे खिलाफ साजिश है वगैरह वगैरह, कहीं ना कहीं जवाब भी Hindenburg को अडानी ग्रुप की तरफ से दिया गया है। तो इस तरह से मामला बहुत बड़ा है, हम बहुत लंबी चौड़ी इस पर बात कर सकते हैं, लेकिन मैंने आपको शॉर्ट अंदाज में बता दिया है कि Hindenburg की रिपोर्ट ने कहीं ना कहीं तहलका मचा दिया है। देश में नहीं बल्कि दुनिया में भी अदानी ग्रुप के बारे में चर्चा हो रही है। वैसे आपके दिमाग में ये ख्याल आ रहा होगा कि ये सारा कारनामा करने वाला व्यक्ति है कौन और ये जो Hindenburg है इसका संस्थापक कौन है, कहीं आने वाले वक्त में मैनेज तो नहीं हो जाएगा, ये इतना बड़ा बखड़ा खड़ा किया, ये कहीं आराम से समेटा तो नहीं जाएगा, क्या होगा? तो आपको थोड़ी सी जानकारी मैं इससे रिलेटेड दे देता हूं। तो सारा कारनामा करने वाले का नाम है नाथन एंडरसन। इस आदमी की एक रिपोर्ट से अडानी को छह दशमलव एक अरब डॉलर, यानी कि अगर हम रुपये में कन्वर्ट करेंगे तो पता नहीं कितने खराब हो जाएंगे, आप कर सकते हो, का झटका दे दिया है। अडानी ग्रुप की वित्तीय गड़बड़ियों पर इनके फर्म Hindenburg की रिपोर्ट ने सनसनी मचा दिया है और लगातार धड़ाम होने की वजह से कहीं ना कहीं उनके शेयर भी धड़ाम होते जा रहे हैं। अडानी ग्रुप के शेयर में कहीं ना कहीं लाल का निशान देखा जा रहा है। कमाल ये है कि नाथन ने इजराइल में एक एम्बुलेंस ड्राइवर के तौर पर अपना काम शुरू किया था। 2017 में इन्होंने Hindenburg की स्थापना की, जिसका मुख्य उद्देश्य मानव निर्मित आपदाओं और वित्तीय गड़बड़ियों का पड़ताल करना है। इनकी संस्था में सिर्फ 10 लोग काम करते हैं। रिपोर्ट में अच्छे से सवाल भी किए हैं और उन सवालों का जवाब मांगा गया है। अब देखना यह है कि दरअसल आगे क्या होगा और जिस तरह से ये रिपोर्ट पेश हुई है, दावों के साथ पेश हुई है, आंकड़ों के साथ पेश हुई है, उससे कहीं ना कहीं बड़े-बड़े जानकार लोग सीधे तौर पर कह रहे हैं कि जिस दिन भी अडानी साहब की कंपनियां दिवालिया हुई, उस दिन देश के बैंकों की हालत खस्ता हो सकती है। वैसे एसबीआई जो बैंक हमारे देश की है, उसने सबसे ज़्यादा कर्ज ऐसा कहता है कि अडानी ग्रुप को ही बांट रखा है। और दरअसल अडानी ग्रुप के कहीं ना कहीं कर्ज माफी की योजना के बारे में हम सुनते रहते हैं कि मोदी जी ने उनके ऊपर इतना कर्ज था, इतना माफ़ कर दिया है। उनका ही नहीं, बड़े-बड़े उद्योगपतियों का कर्ज माफ होता है। तो अब आने वाला वक्त बताएगा कि आखिरकार ये जो रिपोर्ट पेश हुई है उससे अडानी ग्रुप को और क्या-क्या झटका लगता है, क्योंकि अभी तो बहुत लंबा चौड़ा झटका उन्हें लग चुका है, लेकिन आने वाले वक्त में हो सकता है कि अडानी ग्रुप को और भी ज़्यादा मुश्किलों का सामना करना पड़े। वैसे मोदी सरकार पर भी सवाल खड़े होते हैं और पूरी दुनिया में कहा जाता है कि सरकार कहीं ना कहीं इनकी हेल्प करती है, सरकार की वजह से कहीं ना कहीं अडानी साहब 2014 के पहले कोई इन्हें खास जानता नहीं था, इनका व्यापार धंधा इतना बड़ा नहीं था, ये इतना ज़्यादा रईस नहीं थे, लेकिन दरअसल हाल फिलहाल में 2014 के बाद से जिस तरह से इन्होंने रफ्तार पकड़ी, जिस तरह से अपने कहने के दौलत बढ़ाई है, जिस तरह से इन्हें देश के सार्वजनिक संपत्तियों पर कहीं ना कहीं अपना काम करने का अधिकार मिला, या कह सकते हैं कि पीएसयू खरीदे हैं, तब से हवाई अड्डे हम देख रहे हैं इनके कंट्रोल में है पूरे, उसके बाद गैस ये बेच रहे हैं। दरअसल ये बहुत सेक्टर में काम कर रहे हैं। लेकिन जिस दिन भी अडानी ग्रुप की कंपनियों का अगर इस तरह से हालत ख़राब हुई, दिवालिया होने के कगार पर आई, तो यकीन मान के चलिए देश में बहुत उल्टे पुल्टे हो जाएंगे, नहीं कि हमारा वित्तीय पूरा हिसाब किताब डामाडोल होने वाला है। आपको क्या लगता है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। ये था वीडियो, कैसा लगा ज़रूर बताएं, जानकारी ठीक ठाक लगी हो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और इसको शेयर कीजिए। फिर मिलेंगे इस नए वीडियो में, तब तक के लिए आपके दोस्तों को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।